मसकार दोस्तो स्वागत है मेरे चैनल वर्मा मेडिसीन में तो दोस्तो आज का हमारे टॉपिक होगा चेस्ट कंजेशन और जुखाम खांसी जो इस टाइम वाइरल चल रहा है उसके उपर कौन सी मेडिसीन सबसे बेस्ट काम करेगी आज हम वही जानेंगे तो चलिए जानते है दोस्तो जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबाके अल नोटिफिकेशन वाली बटन पर क्लिक कर देना तो दोस्तो आज हम जानेंगे हानी टस होट सिप के बारे में क्या चीज है यह कैसे यूज होता है क्या बेनिफिट है क्या साइड इ करें तो दोस्तो आप लोग जानते हो बारिस का महल है बारिस होता है कई ठंड लगती है कई गर्मी हो जाती है तो मौसम चेंज के मारे चेस्ट कंजेशन जुखाम खांसी और भी बहुत सारी अलर्जी टॉंसिल टाइप का होता है पानी पीने में जब गले में लगता है तो उस चीज में कौन सी मेडिसीन बेस्ट काम करेगी वही लाया हूं आप लोग के लिए देख सकते हो हनी टास होट सिप लिया है मैंने को इसको इसको इस्तमाल करना बहुत ज़्यादा आसान है इस्तमाल करने का तरीका बहुत ज़्यादा आसान है तो पहले हम इसके कंटेंट जान लेते हैं कंटेंट किस किस चीज में यूज होते हैं इसके कंटेंट तो आप देख सकते हो तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें कंटेंट की बात करें तो आप देख सकते हो इसमें बहुत ही बेस्ट कंटेंट है अगर मैं सारी कंटेंट के नाम लूँ तो बहुत लंब ज्यादा easy है अगर आप घर के अंदर हो तो आपको हल्का सा boiled पानी लेना हैं आधी लास यार एक कप आपको boiled पानी लेना है और एक पूरा जो हॉट उसमें डालना है और हल्का सा boiled करना है मैं आपको बता हूं जो यह टी one के त्यार होएगी यह जो के चेस्ट कंजेशन खासी जुखाम कुछ भी अगर एलर्जी से रिलेटेड जैसे कोई भी प्रोब्लम होगी अंदर फेपड़े के अंदर उस चीज में बहुती ज्यादा बेनीफिट अच्छा काम करती है दोस्तों मैं उसी चीज पर वीडियो बनाता हूं जिसकी बहुत ज् देखी सकते हूं इसमें साथ आते हैं एक डबे में 28 ग्राम का होता है यह और होट सिप है इसका नाम देख सकते हो डावर होट सिप आयरवेधिक है सबसे बड़ी बात यह है आयरवेधिक कड़ा इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और आपको मैं बता दू इम्यून आप लोग इसे इस्तमाल कर सकते हैं हर एक मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगा ऐरवेधिक मेडिकल स्टोर या एलोपैतिक मेडिकल स्टोर और कंपनी का है बहुत ज्यादा ब्रांड़ चीज़ है बिना डॉक्टर के सलाके किसी मेडिसिन को यूज नहीं करना चीज़ है और किसी मेडिसिन की आदत यानी लत नहीं लगाना चीज़ है अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार